Hello friends, my name is Sumit Rana. आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं zoology 3rd paper की सेकेंड यूनिट में cell division के बारे में, ठीक है ना। कोशिका विभाजन इसको हिंदी में कहते हैं और इसको हम लोग सेल साइकिल भी कहते हैं, कोशिका चक्र भी इसको ही कहते हैं, ठीक है। तो दोनों तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कुछ भी आ सकता है, तो आप दोनों में से जो भी आए लिखना थ्योरी यही पड़ेगा। अब पूछा एक्चुअल में माइटोसिस और meosis के बारे में जाता है, ठीक है, तो उसको आगे डिटेल में हम लोग देखेंगे। थोड़ा सा यहाँ पर कुछ पोर्शन है जो रिटर्न यहाँ पर लिखा हुआ है, आप इसको समझ लीजिए। देखिए, सेल में सेल में साइटोप्लाज्म तथा न्यूक्लियस के बीच में घनिष्ठ संबंध होता है, जिसके कारण यह एक दूसरे पर डिपेंड रहते हैं, ठीक है। सेल में मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ होने के कारण इनमें ग्रोथ अत्यधिक होने लगती है तथा ऐसी कंडीशन में पहले न्यूक्लियस तथा बाद में साइटोप्लाज्म में डिवीजन होता है, ठीक है। भाई यहाँ पर ये कह रहा है कि जो सेल है, सेल के अंदर जब मेटाबॉलिक एक्टिविटी ज़्यादा होने लगेगी, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ कहने का मतलब होता है प्रोटीन का ज़्यादा बनना या माइटोकॉन्ड्रिया का एक सेल में ज़्यादा हो जाना, ठीक है, क्लोरोप्लास्ट का ज़्यादा हो जाना, हालांकि वो प्लांट सेल में पाया जाता है क्लोरोप्लास्ट, लेकिन एक सेल ऑर्गेनेल ही है, ज़्यादा हो जाना। तब उस कंडीशन में क्या होगा कि सेल का जो न्यूक्लियस है वो इन सेल ऑर्गेनेल्स के ऊपर अपना कंट्रोल खो देता है, ठीक है, जिस कारण क्या होगा, सेल को डिवीजन करना पड़ेगा। अब जब न्यूक्लियस कंट्रोल खोता है तो सबसे पहले न्यूक्लियस ही डिवाइड करता है, ठीक है। अभी लाइव क्लासेस अगर चल रहा होता तब मैं आपको पूरी डिटेल में समझा देता कि किस तरीके से सेल डिवाइड करती है, ठीक। अभी आप बेसिकली इसको इसी तरीके से समझ लीजिए थ्योरी फॉर्म में। आगे आने वाले टाइम में मैं सारे लेक्चर्स को अपलोड करूंगा अगेन, तो उसमें मैं पूरा डिटेल में आपको समझाऊंगा, क्लियर। तो अभी आप इसको एग्जाम के पैटर्न से थोड़ा सा समझ लीजिए। देखिए, डिवीजन होता है, यह डिवीजन एनिमल सेल में दो कोशिका में हो सकता है। एनिमल जो सेल है उसमें दो कोशिकाओं में यह मुख्य रूप से हो सकता है, जिनमें एनिमल सेल के बॉडी में ग्रोथ होने के लिए होने वाला डिवीजन, यानी कि जो एनिमल सेल में जो बॉडी का ग्रोथ होता है, जैसे कि हम लोगों का जो ग्रोथ होता है, आप कभी आप पतले थे, आप मोटे हो गए, फिर पतले हो जाएंगे, फिर मोटे हो जाएंगे, तो ये जो ग्रोथ हो रहा है, ग्रोथ ऑफ बॉडी, ये डिवीजन का ही कमाल है, ठीक है। अगर बॉडी में डिवीजन हो रहा है तो उसको हम लोग बोलते हैं माइटोसिस डिवीजन। तो यहाँ पर लिखा है ग्रोथ होने के लिए होने वाला डिवीजन mitosis division होता है तथा इस एनिमल के अपनी जनरेशन, यानी कि जब ये अपनी जनरेशन को बनाएगा, बनाए रखने के लिए रिप्रोडक्शन की रिप्रोडक्शन की आवश्यकता होती है तथा इसके बाद इनकी जर्म सेल्स यानी टेस्टिस और ओवरी, जर्म सेल्स कहने का मतलब टेस्टिस और ओवरी, और रिप्रोडक्शन जो होता है वो टेस्टिस और ओवरी के ही द्वारा हो सकता है। अरे यार, मतलब टेस्टिस में स्पर्म बनेगा और ओवरी में ओवम बनेगा। हालांकि यहाँ पर सेकेंडरी सेक्सुअल ऑर्गन जो होते हैं वो पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है, लेकिन जो गैमीट का फॉर्मेशन होता है वो यहीं पर होता है इन ऑर्गन्स में, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो ऑर्गन है इनके अंदर भी डिवीजन होगा और यहाँ पर जो डिवीजन होगा वो meosis division कहलाता है, ठीक है। Germ cells that means testis and ovary में meosis division होता है। तो हमारे बॉडी में दो तरीके से डिवीजन हो सकता है, एक माइटोसिस, दूसरा meiosis. माइटोसिस डिवीजन क्या होता है समझ लीजिए। माइटोसिस डिवीजन वह डिवीजन होता है जिसमें ऐसा डिवीजन जो हमारे बॉडी सेल में हो, मतलब गैमीट सेल या जर्म सेल को छोड़ करके, जर्म सेल बोले तो टेस्टिस और ओवरी, इनको छोड़ करके, इनको हटा करके, that means इसके अंदर ये वाला माइटोसिस डिवीजन नहीं हुआ। और माइटोसिस को हिंदी में कहते हैं समसूत्र विभाजन, ठीक है। और meosis जो डिवीजन होगा वो कहाँ होगा, टेस्टिस और ओवरी में होगा। तो meiosis डिवीजन को हम लोग हिंदी में कहते हैं अर्धसूत्री विभाजन, ठीक। तो यहाँ पर स्पेशली हमको देखना है माइटोसिस डिवीजन। देखिए माइटोसिस में कुछ थ्योरी है, ये आपको याद रखना है, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और माइटोसिस आ सकता है। देखिए माइटोसिस डिवीजन को माइटोटिक या इक्वेशनल डिवीजन, या इसको हम लोग माइटोटिक या इक्वेशनल या सोमैटिक डिवीजन भी कहते हैं, ठीक है। इस टाइप का डिवीजन बॉडी सेल में होता है, जिसे सर्वप्रथम फ्लेमिंग ने अठारह सौ बयासी में एनिमल सेल में देखा था। यानी कि इस डिवीजन को सबसे पहले फ्लेमिंग ने अठारह सौ बयासी में कहां देखा था, एनिमल सेल में देखा था। जिस डिवीजन को इन्होंने माइटोसिस नाम दिया, तो फ्लेमिंग ने ही इसे माइटोसिस नाम दे दिया था। क्लियर। देना से देखिए यहाँ पर लिखा है माइटोसिस डिवीजन मुख्यतः दो अवस्थाओं में कंप्लीट होता है, जिन्हें क्रमशः इंटरफेज एंड डिविजनल फेज कहते हैं। यानी कि जो माइटोसिस डिवीजन है वो दो फेजेस में कंप्लीट होगा, जिसे हम लोग इंटरफेज और डिविजनल फेज कहते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो इंटरफेज है, अच्छा एक बात याद रखिएगा, कोई भी डिवीजन हो, चाहे माइटोसिस हो चाहे meiosis हो, इन दोनों डिवीजन में ये दो फेज अनिवार्य हैं। That means पहला इंटरफेज, इंटरफेज कहने मतलब अंतःअवस्था, अंतःअवस्था मतलब बीच में रुकने वाली अंत्यावस्था, मतलब सॉरी मैं गलत बोल गया, इंटरफेस कहने का मतलब होता है ऐसी अवस्था जिसमें सेल होल्ड करे, है ना, रुके, ग्रोथ कराए। और डिविजनल फेज, ऐसा डिविजनल फेज कहने का मतलब हो गया कि जहां पर सेल डिवाइड करे, एक सेल से दो सेल हो जाए। और इंटरफेज में क्या होगा, जो एक सेल है उसका साइज बढ़ता रहेगा, बढ़ता रहेगा, बढ़ता रहेगा, बढ़ता रहेगा, that mean size increase करेगा। और साइज जब इंक्रीज करेगा तो डेफिनेटली क्या होगा, न्यूक्लियस उस सेल पे कंट्रोल नहीं कर पाता। अरे यार, जैसे कि आप एक एग्जांपल ले लीजिए, मान लो आप जिस एरिया में रहते हैं उस एरिया को कवर अप करने के लिए कौन रहता है, पुलिस रहती है, समझ रहे हैं। उस एरिया को कवर अप करने के लिए कौन रहता है, पुलिस रहती है। अब वह एरिया, उस एरिया में क्या हो जाएगा, अच्छा वो वो पुलिस कहाँ रहेगी, थाने में रहेगी, जहां पर पुलिस चौकी होती है वहां रहेगी। अब देखिए जो थाना है, तहसील एक होता है, उस तहसील में जो थाना होता है, अब आप देखिए जब यहाँ पर पॉपुलेशन ग्रोथ करेगा, अब जिस एरिया में रह रहे हैं वहां पर बहुत सारा पॉपुलेशन मान लो ग्रोथ करने लगा, बढ़ने लगे, लोग आने लगे, और वहां पर आते के आसमान से है नहीं यार, जनरेशन <laughs> डिवाइड होगा, बढ़ने लगेगा, that means वहां पर रिप्रोडक्शन फेज ज़्यादा हो रहा है, पॉपुलेशन ग्रोथ कर रहा है, ठीक है। तो पहले क्या होता था, जिस एरिया में आप रहते थे उसको कंट्रोल करने के लिए वह एक छोटा सा थाना कंप्लीट था। वो जो थाना था वो पूरी पॉपुलेशन को कंप्लीट कर रहा था, that means control कर रहा था। भाई कंट्रोल कहने का मतलब क्या, वो खाने पीने को नहीं देता, लेकिन आप लड़ाई नहीं लड़ते हैं वहां पर, ठीक है, तो इसलिए वो कंट्रोल कर रहा था। अब क्या है कि बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन ग्रोथ हो जाए, तो अब ज़्यादा जब पॉपुलेशन ग्रोथ हो जाएगा तो ज़्यादा लड़ाई होगी, ज़्यादा लड़ाई होगी तो कहाँ कहाँ पुलिस जाएगी। तो क्या होता है, ये छोटी छोटे जो थाने हैं, ये छोटी छोटी आपके जहाँ पर इलाके होते हैं, जैसे कि कोई एक इलाका बना दिया गया जहाँ आप रह रहे हैं, मान लो आप एक क्षेत्र में रह रहे हैं, उस क्षेत्र का एक अपना स्पेसिफिक नाम है और उस स्पेसिफिक में बहुत सारे मोहल्ले कर दिए, तो जो बड़ा मोहल्ला होता है वहाँ पर एक चौकी बना दी, समझ रहे हैं, वहाँ पर एक छोटा सा चौकी बना दी, छोटा सा थाना खोल दिया, जो वो चौकी क्या करेगी, उस पूरे एरिया को कवर अप करेगी। तो इस तरीके से वो क्या करता है, कंट्रोल करता है। लेकिन यहाँ पर भी एक, एक बात समझने वाली है कि थाने ने क्या किया था, that means police वालों ने क्या किया था, जो एक तहसील थी, इस तहसील में एक थाना था और उस थाने ने क्या किया, एक चौकी बना दी, समझ में आ रहा है, that means वो पार्ट उसी का है। अब वहाँ जितने भी काम होते हैं, अब यहाँ पर मैं पुलिस नहीं पढ़ा रहा हूँ, आपको समझ लीजिए, वहाँ पर जो भी रिकॉर्ड दर्ज होते हैं, जितने भी अपराधी पकड़े जाते हैं, उनको बाद में यहीं लाया जाता है मेन थाने में, और मेन थाने से आपका जहाँ जिला होता है वहाँ पहुँचाया जाता। अब सर गए थे क्या कभी? अरे नहीं यार, थोड़ा सा पता है, तो इतना ध्यान रखिए, गए कभी नहीं थाने वाने में, जाना भी ना पड़े भगवान, आप लोग ऐसे प्यार बनाए रखिए, नफरत मत करिएगा। चलिए, ये तो मजाक की बात है। हम लोग देखते हैं इंटरफेस। अब इंटरफेस क्या है, देखिए, इंटरफेस को कई अदर नेम से जाना जाता है, इंटरफेस को कई अन्य नामों से भी जाना जाता है। जैसे इसको हम लोग resting phase of cell cycle कहते हैं। Resting phase of cell cycle कहने का मतलब होता है इस अवस्था में कोशिका रेस्ट करेगी, विश्राम करेगी, या इसको हम लोग preparatory phase of cell cycle कहते हैं। Preparatory phase of cell cycle कहने का मतलब होता है कि यहाँ पर रेस्टिंग फेज में ही क्या हो रहा है, सेल प्रिपेयर कर रहा है, अपने आप को बढ़ा रहा है, और इसे हम लोग metabolic act metabolic most active phase of cell cycle भी कहते हैं। Metabolic most active that means cell division होने का जो कारण है वो इसी इंटरफेज का है। अगर इंटरफेज ना हो तो डिविजनल फेज नहीं होगा, क्लियर ना। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे लिखा है इस फेज के अंदर सेल ऑर्गेनेल्स का डिवीजन होता है, ठीक है, जिस कारण इसे इंटरफेज कहा जाता है। नेक्स्ट से देखिए, इंटरफेज को तीन सब क्लासेस में डिवाइड किया गया है, जिसे सर्वप्रथम हावर्ड एंड पेले ने डिवाइड किया था। तो इंटरफेज को तीन क्लासेस में, सब क्लासेस में डिवाइड किया गया है, जिसे किसने किया था, हावर्ड एंड पेले ने। इसको याद रखिएगा, जिन्हें जी वन एस और जी टू फेज कहते हैं। क्लियर भाई, आपने एक, एक साइकिल देखा होगा अपने बुक में, ठीक है, और इसमें भी मैं आगे समझाऊंगा आपको। एक साइकिल बना होगा, उस साइकिल में मतलब साइकिल का रिम, साइकिल नहीं बना हुआ, वो जो एक गोलाकार संरचना होगी उसके अंदर बहुत सारे डिवीजन आपने देखा होगा। एक तरफ लिखा होता है जी वन एस जी टू, इस तरीके से लिखा होता है, और एक जगह पर लिखा होता है जी जीरो, है ना। तो ये क्या है, इसको हम लोग देखेंगे अभी।
तो क्या लिखा, G G one S G two phase नाम दिया। देखिए जी वन फेज क्या होता है सबके बारे में पहले देख लेते हैं, फिर डिटेल में उसको समझ लेंगे। देखिए जी वन फेज को फर्स्ट गैप फेज या फर्स्ट ग्रोथ फेज या पोस्ट माइटोटिक फेज या प्री सिंथेटिक फेज के नाम से जाना जाता है। सर ये क्या पढ़ रहे हैं आप, समझ नहीं आ रहा। कोई बात नहीं, अभी साइकिल समझेंगे तो वहाँ पर मैं आपको बताऊंगा क्यों ये बोल रहे हैं, ठीक है। नाम से जाना जाता है। इस स्टेज में सेल ऑर्गेनेल्स की संख्या डबल हो जाती है, इसको याद रखिएगा, डबल हो जाती है, तथा इसके अलावा इसमें आर एन ए एंड protein का फॉर्मेशन होता है, जिसके कारण इस फेज को सेल साइकिल का सबसे लार्जेस्ट फेज कहा जाता है। That means इस इस फेज के अंदर क्या होगा, बहुत ज़्यादा वर्क हो रहा होता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा काम हो रहा होता है और उस काम के लिए काफ़ी टाइम लगता है। जब टाइम लगेगा इसीलिए इसको हम लोग क्या कह दिए कि ये लार्जेस्ट स्टेज है, किसकी, सिंथेटिक फेज की। अच्छा, इंटरफेज को हम लोग सिंथेटिक फेज भी कहते हैं। चलिए अब देखिए एस फेज, एस फेज क्या कहता है, देखिए इसे सिंथेटिक फेज भी कहा जाता है, जिसमें D N A and tubulin protein का फॉर्मेशन होता है। तो ये अब देखिए यहाँ पर जो पॉइंट मैंने लिखे हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तो है ही है, उसके अलावा कॉम्पिटिटिव लेवल पर भी है। अगर आप ये थ्योरी पढ़ लेते हैं ना और आपको याद रहती है तो ये क्वेश्चन देखिए ऐसे बनेगा, एस फेज में क्या होता है, है ना, डिविजनल फेज सॉरी इंटरफेज के एस फेज में क्या होता है, तो आप कहेंगे सर इसे सिंथेटिक फेज कहा है, इसमें D N A tubulin protein का फॉर्मेशन होता है। तो क्वेश्चन आ सकता है ट्यूबुलिन प्रोटीन का फॉर्मेशन कहाँ होता है, तो आप कहेंगे सर एस फेज में, सिंथेटिक फेज में, ठीक है ना, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन जाता है। तो क्या लिखा हो जाता है, तथा इसके साथ साथ इस स्टेज में एक सेंट्रियोल डिवाइड करके दो सेंट्रियोल दो सेंट्रियोल का फॉर्मेशन करता है। एक सेंट्रियोल डिवाइड करके कितने सेंट्रियोल का फॉर्मेशन करेगा, दो सेंट्रियोल का फॉर्मेशन करेगा। चलिए उसके बाद हम लोग देखते हैं जी टू फेज। देखिए जी टू फेज को सेकेंड गैप फेज कहते हैं तथा इसे सेकेंड ग्रोथ फेज या प्री माइटोटिक फेज कहा जाता है। इसे सेकेंड ग्रोथ फेज कहेंगे या इसे हम लोग प्री माइटोटिक फेज कहेंगे या इसे प्री सिंथेटिक फेज के नाम से जाना जाता है, ठीक है, pre synthetic sorry post synthetic नाम से जाना जाता है। नीला से देखिए इस स्टेज में डी एन ए को मैच्योर किया जाता है तथा इसके साथ साथ कुछ प्रोटीन का भी फॉर्मेशन होता है। देखिए कुछ स्टार बनाकर यहाँ पर एक पॉइंट लिखा है, या सेल साइकिल के दौरान जी वन फेज होने के बाद यदि सेल जी जीरो यदि सेल जी जीरो फेज में चली जाती है तब सेल डिवाइड नहीं करेगी। अब यहाँ पर क्या है कि जी वन फेज तो कंप्लीट हो गया और यदि ये सेल क्या कर जाए जी जीरो फेज में चली जाए तो सेल डिवाइड नहीं करेगा, that means division phase नहीं होगा। तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर ये ग्राफ बना हुआ है जिसमें ये जो एक सर्कल बना हुआ है, इस सर्कल में देखिए चार फेज हैं, एक दो तीन और एक ये चार, ठीक है, मैंने डॉट डॉट किया है। तो यहाँ पर जो जी वन फेज है, ठीक है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, फर्स्ट गैप फेज, क्योंकि ये सबसे पहला गैप फेज है इंटरफेज का, ठीक है, इंटरफेज का फर्स्ट गैप फेज है। और देखो ये किससे पहले हो रहा है, ये हो रहा है डिविजनल फेज, डिविजनल फेज से पहले हो रहा है, तो इसीलिए इसको हम लोग बोल रहे हैं प्री डिविजनल फेज। और सॉरी डिविजनल फेज के बाद में हो रहा है, तो इसलिए इसलिए हम लोग उसको बोलेंगे पोस्ट डिविजनल फेज। क्या बोलेंगे, पोस्ट डिविजनल फेज। और सिंथेटिक फेज से पहले हो रहा है, तो इसीलिए इसको हम लोग बोलेंगे प्री सिंथेटिक फेज। क्लियर। अब यहाँ पर देखो जी टू फेज और ये बीच में आ गया एस फेज, तो जी टू फेज किसके बाद हो रहा है, जी टू फेज हो रहा है एस फेज के बाद, तो इसीलिए इसको हम लोग बोल रहे हैं पोस्ट सिंथेटिक फेज, इसीलिए तो उसको हम लोग बोलेंगे क्या, पोस्ट सिंथेटिक फेज। और जी टू फेज को सेकेंड ग्रोथ फेज कहते हैं, यहाँ पर भी ग्रोथ होता है, और ये डिविजनल फेज से पहले हो रहा है, तो इसीलिए इसको हम लोग बोलेंगे प्री डिविजनल फेज। क्या बोलेंगे, प्री डिविजनल फेज। जब ये इंटरफेज कंप्लीट हो जाएगा तो इसके बाद में हमारा आता है कौन सा, डिविजनल फेज। कौन सा आता है, डिविजनल फेज। ये इंपॉर्टेंट है, चलिए देखते हैं। तो हमारा आ गया डिविजनल फेज। देखो ये क्या कहता है, डिविजनल फेज एक्चुअल में दो पोर्शन में कंप्लीट होता है, जिसमें एक कैरियोकाइनेसिस होता है, दूसरा साइटोकाइनेसिस होता है। कैरियोकाइनेसिस कहने का मतलब होता है केंद्रक द्रव्य विभाजन, ठीक। केंद्रक का इसमें अब आपको मालूम है सेल के अंदर दो चीज हैं। पहला क्या है कि इसके अंदर पूरा प्रोटोप्लाज्म पाया जा रहा है, उस प्रोटोप्लाज्म से हम लोग क्या करेंगे, न्यूक्लियस हटा देंगे, तो हमारे पास क्या बचा, साइटोप्लाज्म। अभी जो साइटोप्लाज्म है, ठीक है, इसका डिवीजन होगा, प्लस इस साइटोप्लाज्म में जो न्यूक्लियस पाया जा रहा था उसका डिवीजन होगा। लेकिन साइटोप्लाज्म डिवीजन से पहले न्यूक्लियस डिवाइड करेगा। जब न्यूक्लियस डिवाइड करेगा तो इस क्रिया को हम लोग बोलते हैं कैरियोकाइनेसिस, केंद्रक द्रव सॉरी केंद्रक विभाजन। क्या बोलते हैं, केंद्रक विभाजन। फिर उसके बाद में केंद्रक विभाजन जैसे ही कंप्लीट हो जाएगा, इसमें काफी फेजेस हैं, उन सारी फेजेस को हम लोग देखेंगे यहाँ पर। केंद्रक विभाजन जैसे ही हो जाएगा उसके बाद में क्या होगा, कोशिका द्रव्य विभाजन, that means cytokinesis इसको इंग्लिश में कहते हैं। तो हम लोग सबसे पहले यहाँ पर डिविजनल फेज में देखेंगे ए फेज, जिसका नाम है कैरियोकाइनेसिस। देखिए सेल में cell division से पहले न्यूक्लियस डिवीजन होता है जो कि फोर फेजेस में कंप्लीट होता है, यानी चार अवस्था में कंप्लीट होता है, जिन्हें प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज कहते हैं। अब देखिए पहला फेज यहाँ पर जो है वो है प्रोफेज। इसके बारे में फटाफट हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए लिखा है यह स्टेज न्यूक्लियर डिवीजन की सबसे लॉन्ग स्टेज होती है, जो कि दो सब स्टेजेस में कंप्लीट होती है, जिन्हें क्रमशः अर्ली प्रोफेज तथा लेट प्रोफेज कहते हैं। अर्ली प्रोफेज के न्यूक्लियर मेम्ब्रेन तथा अर्ली प्रोफेज में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन तथा न्यूक्लियोलस डिसअपियर होने लगता है। डिसअपियर करने का मतलब यहाँ पर खत्म होने लगेगा, ये आ, कह सकते हैं कि रिमूव होने लगता है, हटने लगता है, डिसअपियर होने लगता है, तथा सेंट्रियोल एक दूसरे को छोड़कर अपने अपने पोल्स पर पहुंचने लगते हैं। इस स्टेज में क्रोमेटिन एक दूसरे से ओवरलैप रहते हैं तथा कुछ समय बाद यह क्रोमेटिन थिक एंड कंडेंस होकर, मतलब मोटी और एकत्रित होकर, कंडेंस्ड हो हो जाती हैं, ठीक है, कंडेंस्ड हो जाती हैं। नेक्स्ट यहाँ पर लिखा है प्रत्येक क्रोमेटिन अब क्रोमोसोम में चेंज हो जाता है जो एक दूसरे से सेंट्रोमियर के द्वारा अटैच रहते हैं, जिन्हें क्रोमेटिड कहते हैं। ठीक है, जिसे हम लोग क्या बोलेंगे, क्रोमेटिड कहते हैं। अब क्रोमेटिड क्या है, अब जो सेकंड लेक्चर आएगा उसमें आपको कंप्लीटली मैं बता दूंगा क्रोमोसोम्स के बारे में, ठीक है, और वहां पर डी एन ए भी आपको पढ़ना है। क्रोमेटिड कहते हैं तथा यह क्रोमेटिड क्रोमोसोम्स में चेंज हो जाते हैं। क्लियर। चलिए ऐसे देखिए, इसी दौरान यानी कि इसी समय जब ये खत्म होने लगता है, कौन सा अर्ली प्रोफेज जब फिनिश होने को लगता है तो लेट प्रोफेज, यानी कि जब खत्म होने को होगा तो उसको हम लोग बोलते हैं लेट प्रोफेज। और लेट प्रोफेज में क्या होगा, देखिए इसी दौरान लेट प्रोफेज के बाद में लेट प्रोफेज के बाद में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन तथा न्यूक्लियोलस दोनों डिसअपियर हो जाता है तथा इसके साथ साथ दो गोल्गी बॉडी सॉरी इसके साथ साथ Golgi body comma endoplasmic reticulum भी समाप्त हो जाता है। इस स्टेज में न्यूक्लियोप्लाज्म तथा साइटोप्लाज्म आपस में मिल जाता है और स्पिंडल फाइबर का फॉर्मेशन हो जाता है। That means यहाँ पर साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियोप्लाज्म ये दोनों आप, भाई सिंपल सी बात है, जब न्यूक्लियस का न्यूक्लियर मेम्ब्रेन खत्म हो जाएगा, डिसअपियर हो जाएगा, तो उसके अंदर जो प्लाज्म भरा था वो कहाँ आ जाएगा, साइटोप्लाज्म में आ जाएगा। तो यहाँ पर ये दोनों मिक्स हो गया और मिक्स होने के बाद में जैसे ये मिक्स हो जाएगा, स्पिंडल फाइबर जो ट्यूबुलिन प्रोटीन्स का बना होता है स्पेशली, अब आपको मालूम है सिंथेटिक फेज एस फेज में ट्यूबुलिन प्रोटीन भी बना था ना, तो वो ट्यूबुलिन प्रोटीन एक्चुअल में स्पिंडल फाइबर का फॉर्मेशन कराता है। चलिए हम लोग सेकंड पॉइंट देखते हैं इसका, मेटाफेज। मेटाफेज में क्या हो रहा है देखें, इस स्टेज में सेल के बीचों बीच में एक प्लेन यानी कि एक लेयर बन जाएगी, एक प्लेन का फॉर्मेशन हो जाता है जिसे मेटाफेजिक प्लेट कहते हैं या इक्वेटोरियल प्लेट कहते हैं, मेटाफेजिक प्लेट या इक्वेटोरियल प्लेट कहते हैं। इस स्टेज में सेल के अंदर कुछ रेज यानी कि कुछ रेज कहने का मतलब आप देखेंगे कि यहाँ पर धागेनुमा रचनाएं बनने लगेंगी, कुछ रेज का फॉर्मेशन होता है जिसे स्पिंडल फाइबर कहते हैं, जो कि सेंट्रियोल के द्वारा बनते हैं। ठीक है, सेंट्रियोल जो यहाँ पर आपको मालूम था अपने अपने पोल पे जाने लगता है, डिवाइड हो जाता है कहाँ, एस फेज में ही, और अपने अपने पोल्स पर पहुंच जाता है। देखिए स्टार बनाकर कुछ पॉइंट लिखा है स्पिंडल फाइबर के बारे में, तो थोड़ा सा देख लीजिए। स्पिंडल फाइबर में ट्यूबुलिन प्रोटीन सत्तानवे परसेंट होती है, ठीक है, सत्तानवे परसेंट प्रेजेंट होती है तथा इसके साथ साथ तीन परसेंट आर एन ए भी प्रेजेंट होता है। तो ये बात थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा ऑब्जेक्टिव के बेस से। नए नए से लिखा है इस स्टेज में क्रोमोसोम सेंट्रोमियर के द्वारा इक्वेटोरियल प्लेट में आ जाते हैं, यानी कि जो क्रोमोसोम का सेंट्रोमियर होता है, बीच में जो आपने क्रोमोसोम अगर स्ट्रक्चर देखा हो तो बीच में एक स्ट्रक्चर होता है ठोस गोलाकार, उसको हम लोग सेंट्रोमियर बोलते हैं। और इस सेंट्रोमियर के द्वारा क्या होता है, जो क्रोमोसोम्स पूरे सेल के अंदर फैले हुए होते हैं साइटोप्लाज्म में, वह तैरते तैरते आ जाएंगे इक्वेटोरियल प्लेट में प्लेट में आ जाते हैं जो कि स्पिंडल फाइबर से अटैच हो जाते हैं। ठीक है, फिर ये क्या हो जाएगा, स्पिंडल फाइबर से अटैच हो जाएगा। थर्ड जो यहाँ पर स्टेज है उसको हम लोग बोलते हैं एनाफेज। एनाफेज में देखिए क्या होगा, इस स्टेज में क्रोमोसोम की संख्या इंक्रीज हो जाती है, अर्थात क्रोमोसोम्स का सेंट्रोमियर डिवाइड होकर क्रोमेटिड का फॉर्मेशन करता है। इस स्टेज में अब दो सिस्टर क्रोमेटिड स्पिंडल फाइबर्स के द्वारा सेंट्रियोल की सहायता से अपनी तरफ खींचे जाते हैं, जिसे क्रोमेटिड का जिससे क्रोमेटिड का शेप you V L I, यानी कि जो क्रोमोसोम्स हैं और जो क्रोमेटिड होगा, क्रोमोसोम्स क्या, अच्छा यार क्रोमोसोम और क्रोमेटिड में डिफरेंस क्या है समझिए। देखिए आपने स्ट्रक्चर में देखा होगा जो क्रोमोसोम्स होता है उसका कुछ जो स्ट्रक्चर है, उसका कुछ जो स्ट्रक्चर है, मैं नेक्स्ट पेज पर आ रहा हूँ यहाँ पर थोड़ा समझाने के लिए, वो कुछ इस तरीके से होता है। ये है आपका क्रोमोसोम, ये क्या है, क्रोमोसोम। अब ये क्रोमोसोम यहाँ से डिवाइड कर जाए, अलग अलग हो जाए, और ये इस तरीके से स्ट्रक्चर अलग अलग बना दे, तो ये आपका हो गया क्रोमेटिड। ये क्रोमोसोम है और ये क्या है, क्रोमेटिड है। एक है तो क्रोमेटिड है और इसी का भाग है। ठीक है, तो ये आप थोड़ा सा समझ लीजिए। तो मैंने यहाँ पर बताया क्या कहा, इसका जो शेप हो जाएगा यू वी एल आई के जैसा दिखाई देता है। यह डिवीजन की सबसे छोटी स्टेज होती है या डिवीजन की सबसे छोटी स्टेज होती है तथा यह क्रोमोसोम की आकार के अध्ययन में सबसे इंपॉर्टेंट स्टेज होती है। यानी कि जो क्रोमोसोम का शेप एंड साइज है ना, या क्रोमोसोम का शेप कैसा होगा, उसके स्टडी के लिए ये वाला जो फेज है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लियर। इसके बाद हम लोग देखते हैं टीलोफेज। टीलोफेज में क्या कहता है, इस स्टेज में क्रोमेटिड सेल के अंदर अपने अपने पोल्स पर पहुंच जाते हैं, सेल के अपने अपने पोल पर पहुंच जाते हैं, जहां पर nuclear membrane comma nucleolus comma nucleoplasm आदि का पुनः फॉर्मेशन हो जाता है। अगेन ये सारा का सारा रिपेयर हो जाएगा कहाँ, टीलोफेज में। इसके साथ साथ सेंट्रियोल एंड स्पिंडल फाइबर नष्ट हो जाता है तथा इस स्टेज में कंप्लीट टू डॉटर न्यूक्लियाई का फॉर्मेशन हो जाता है। यानी कि अब यहाँ पर एक जो केंद्रक, अभी देखो केंद्रक का डिवीजन हुआ है जिसको हम लोग कैरियोकाइनेसिस कह रहे हैं, तो केंद्रक का डिवीजन कितनी फेजेस में हुआ, चार फेजेस में, prophase, metaphase, anaphase, telophase. Clear. तो टीलोफेज लास्ट स्टेज थी। अब इसको याद करने का एक कोड है पुराना मैट, पी मैट इसको हम लोग बोलते हैं, P M A T mat. P से हो जाएगा प्रोफेज, एम से मेटाफेज, ए से एनाफेज, टी से टीलोफेज। क्लियर। अब देखिए जैसे ही अवस्थाएं कंप्लीट हो जाएंगी हमारा होगा क्या, साइटोप्लाज्म का विभाजन, that means cytokinesis, ठीक, कोशिका द्रव्य विभाजन। इसमें देखिए एनिमल सेल में पाई जाने वाली सेल मेम्ब्रेन अंदर की ओर धंसने लगती है, जिसे जिससे एक नॉच लाइक स्ट्रक्चर बन जाती है जिसे ग्रूव कहते हैं। कुछ टाइम बाद यह ग्रूव आपस में मिल जाती है, जिसे एक सेल से दो डॉटर सेल का फॉर्मेशन हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट लाइन से देखिए, एनिमल सेल में एनिमल सेल में यह डिवीजन पेरिफेरल से सेंट्रल की ओर होता है तथा ऐसे डिवीजन को सेंट्रीपीटल डिवीजन कहते हैं। तो एनिमल सेल में जो साइटोकाइनेसिस होता है वो कैसा होता है, सेंट्रीपीटल होता है या सेंट्रीफ्यूगल होता है? सेंट्रीपीटल कहने का मतलब जब मेम्ब्रेन जो होगी बाहर की ओर से अंदर की ओर आना स्टार्ट करेगी, जो नॉच लाइक स्ट्रक्चर बनेगा वो बाहर से अंदर की ओर बनेगा, और अगर अंदर से बाहर की ओर नॉच लाइक स्ट्रक्चर बने तो उसको हम लोग बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगल। सेंट्रीपीटल अंदर की तरफ, फ्यूगल बाहर की तरफ। क्लियर। चलिए आगे देखते हैं इसका सिग्निफिकेंस। तो सिग्निफिकेंस थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसको देख लीजिए। देखिए इस एक्टिविटी में एक डॉटर सेल, या यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए, इस एक्टिविटी में एक सेल, ये कट है, इस एक्टिविटी में एक सेल से दो डॉटर सेल का फॉर्मेशन होता है जो कि अपनी मदर सेल के सिमिलर होती है। तो पहला पॉइंट यही आपका इंपॉर्टेंट है कि जो क्रिया हो रही है इसमें एक सेल से दो कोशिकाओं का निर्माण होगा, दो पुत्री कोशिकाओं का निर्माण होता है जो कि बिल्कुल अपने मातृ कोशिका की तरह होती हैं। नंबर दो, डॉटर सेल में क्रोमोसोम्स की संख्या मदर सेल के सिमिलर होती है, यानी कि जो डॉटर सेल है, जो दो सेल को दो कोशिकाएं बनी हैं उनके अंदर जो क्रोमोसोम की संख्या, गुणसूत्र की संख्या होगी वो बिल्कुल मातृ कोशिका की तरह होगी जिससे वो डिवाइड हुई है। नंबर तीन, इस टाइप का डिवीजन माइटोसिस, कौन सा माइटोसिस टाइप का डिवीजन ना, इस टाइप का डिवीजन ऑर्गेनिज्म के ग्रोथ के लिए होता है, इसके अलावा टिश्यू फॉर्मेशन में भी होता है। अगला पॉइंट, माइटोसिस एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए आधार विकसित करता है। इस अवस्था में बिना गैमेट्स के फ्यूजन द्वारा एक इंडिविजुअल का फॉर्मेशन हो जाता है, यानी कि माइटोसिस एक ऐसी अवस्था है जो यूनिसेलुलर या हम कह सकते हैं आ, कुछ मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में ये उससे क्या करेगी, बॉडी से ही बॉडी में डिवीजन कर जाएगी, बॉडी से डिवीजन करने के बाद में एक उस सेल से एक नई सेल का फॉर्मेशन। जैसे अमीबा की बात करें तो अमीबा में क्या होता है, एक सेल होती है और जब वो डिवाइड करती है तो वो दो सेल में बन जाती है। तो इस तरीके से एक अमीबा दो अमीबा में परिवर्तित हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम जब देखें तो कुछ ऑर्गेनिज्म में क्या हो रहा है, एसेक्सुअल। अच्छा, ये जो प्रोसेस होगा ये एसेक्सुअल, एसेक्सुअल अलैंगिक जनन। अलैंगिक जनन कहने का मतलब होता है कि जब बिना गैमीट के फ्यूजन एक इंडिविजुअल अपने ही जैसे इंडिविजुअल को बना दे, उसको हम लोग बोलते हैं अलैंगिक जनन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। चलिए अब हम लोग देखते हैं meiosis division. meiosis division क्या होता है? देखिए meiosis division को मियोटिक या रिप्रोडक्टिव या जर्मिनेटिव या गैमेटिक डिवीजन भी कहते हैं। इसको कई नामों से जाना जाता है। इसको हम लोग मियोटिक बोलते हैं, इसको रिप्रोडक्टिव भी बोल सकते हैं, इसको जर्मिनेटिव बोल सकते हैं, इसको गैमेटिक डिवीजन भी कह सकते हैं। क्लियर। जो कि यह डिवीजन मुख्यतः रिप्रोडक्टिव सेल में गैमेट फॉर्मेशन के समय होता है, यानी कि जो रिप्रोडक्टिव कोशिकाएं हैं जैसे कि टेस्टिस और ओवरी, इनमें ही ये होगा। और कब होगा? जब गैमेट का फॉर्मेशन होगा, जब टेस्टिस में स्पर्म्स बनेंगे और ओवरी में एग बनने का टाइम आएगा, तब ये डिवीजन होता है।
जिसमें क्या लिखा है देखिए, जिसमें एक डिप्लॉइड कोशिका, जिसमें एक द्विगुणित कोशिका डिप्लॉइड सेल विभाजन करके four haploid cell that mean चार अगुणित कोशिका में परिवर्तित हो जाती है, जो कि अपनी पेरेंट सेल से डिफरेंट होती है। हम लोगों ने माइटोसिस में क्या देखा था, वहां पर एक सेल जो थी वो डिवाइड करके दो सेल बना रही थी, और वो जो दो सेल बनी है वो बिल्कुल ही अपने किसकी तरह है, मातृ कोशिका की तरह है। लेकिन यहाँ पर उल्टा है, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो एक सेल है वो डिवाइड करेगी चार कोशिकाओं में, ठीक है, और ये जो चार कोशिकाएं होंगी ये बिल्कुल भी अपनी मातृ कोशिका की तरह नहीं दिखती है, ठीक है। ये एक बहुत मेजर पॉइंट है याद करने के लिए। से देखिए यहाँ पर लिखा है meiosis division को फार्मर एंड मूर ने, किसने, फार्मर एंड मूर ने सन उन्नीस सौ पाँच में प्रपोज किया था। यानी कि जो meiosis division है इसको सबसे पहले फार्मर एंड मूर ने उन्नीस सौ पाँच में बताया था। इन्होंने क्या बताया, meiosis division मुख्यतः मियोसाइट कोशिका। अब ये मियोसाइट सेल क्या होती है, मियोसाइट सेल वो सेल होती है जो टेस्टिस और ओवरी में पाई जाए, ठीक है, उसको मियोसाइट सेल कहते हैं। तो यहाँ पर लिखा है meiosis division mainly meiocyte cell bracket में टेस्टिस एंड ओवरी में होती है। क्लियर। Then से देखिए meiosis division दो स्टेजेस में कंप्लीट होती है, जिन्हें meiosis first and meiosis second कहते हैं। यानी जो meiosis division होगा ये दो सब स्टेजेस में कंप्लीट होता है, जिसे हम लोग meiosis फर्स्ट और meiosis सेकेंड कहते हैं। चलिए then से लिखा meiosis फर्स्ट में मेनली फोर स्टेज पाई जाती है, ये इंपॉर्टेंट है। meiosis फर्स्ट एक्चुअल में इंपॉर्टेंट होता है, meiosis सेकेंड जो है वो बिल्कुल माइटोसिस की तरह है। meiosis सेकेंड जो होता है यहाँ पर अर्धसूत्र विभाजन द्वितीय जो है वो बिल्कुल समसूत्री विभाजन की ही तरह होता है। वहां पर एक एक सेल डिवाइड करके दो बनाएंगे, लेकिन यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर एक सेल डिवाइड करके दो ही बनाती है, लेकिन हैप्लॉइड होती है, वहां पर सिमिलर सेल होती है। कैसे, अभी देखो यार, मुझे मालूम है सब ऊपर से जा रहा है, लेकिन थोड़ा सा कंसंट्रेट कीजिए, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। फोर स्टेज पाई जाती हैं जिन्हें क्रमशः prophase first, metaphase first, anaphase first, telophase first कहते हैं। बिल्कुल वही है, लेकिन सबके आगे क्या लग गया, फर्स्ट, क्योंकि meiosis फर्स्ट हो रहा है। अब वहीं पर जब meiosis सेकंड होगा तो वहां पर भी चार स्टेजेस होंगी, हाँ बिल्कुल होंगी, तो वहां पर क्या हो जाएगा, सेकंड लगा देंगे सर, स्टेजेस यही रहेंगी। क्लियर। चलिए कहते हैं प्रोफेज फर्स्ट में पांच सब स्टेजेस पाई जाती हैं, ये इंपॉर्टेंट है। प्रोफेज फर्स्ट में क्या है, पांच सब स्टेजेस पाई जाती हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसको देखिए हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग leptotene zygo leptotene zygotene pachytene diplotene diakinesis कहते हैं। सर नहीं याद हो रहा तो एक कोड मैं आपको बता रहा हूँ, लिख लीजिएगा, ले जा पानी dip and die. पानी ले जाओ उसमें डूब मरो। आप नहीं भैया, ये एक मुहावरा मैंने कहा है, ले जा पानी डिप एंड डाई। तो ले से हो जाएगा क्या लेप्टोटीन, जा से हो जाएगा क्या जाइगोटीन, पानी से हो जाएगा पैकेटीन, डिप से हो जाएगा मतलब डूबने से हो जाएगा डिप्लोटीन, और मरने से हो जाएगा डायगाइनेसिस। तो ये पांचों सब स्टेजेस आपको इजीली याद हो गई होंगी, आशा करते हैं। नई लाइन से देखिए यहाँ पर लिखा है इसी प्रकार मियोसिस सेकेंड में भी फोर स्टेजेस, इसी प्रकार मियोसिस सेकेंड में भी फोर स्टेजेस पाई जाती हैं, जिन्हें prophase second, metaphase second, anaphase second, telophase second कहते हैं। मियोसिस सेकेंड की माइटोसिस डिवीजन भी, अच्छा यहाँ पर ये बात कह दिया गया है कि मियोसिस सेकेंड जो होता है वो माइटोसिस डिवीजन की तरह होता है, इसीलिए इसे हम लोग माइटोसिस डिवीजन भी कहते हैं। क्लियर। अब देखिए यहाँ पर हम लोग को माइटोसिस सॉरी मियोसिस फर्स्ट के बारे में समझना है डिटेल में। चलिए मियोसिस फर्स्ट स्टार्ट करते हैं, let's go. देखिए इस स्टेज को फोर स्टेजेस में डिवाइड किया गया है, जिन्हें क्रमशः prophase first, metaphase first, anaphase first, telophase first कहते हैं। देखिए प्रोफेज फर्स्ट क्या है, मियोसिस फर्स्ट डिवीजन की यह सबसे लार्जेस्ट स्टेज होती है। इन्हें कई सब स्टेजेस में डिवाइड किया गया है, जिन्हें क्रमशः leptotene, zygotene, pachytene, diplotene, diakinesis कहते हैं। फर्स्ट यहाँ पर ए हेडिंग है लेप्टोटीन। लेप्टोटीन क्या है देखते हैं। इस सब स्टेज में न्यूक्लियस साइज में ग्रोथ करता है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, साइज में ग्रोथ करता है तथा न्यूक्लियस में पाया जाने वाला क्रोमेटिन नेट यानी कि जो जाल है वह खुलकर लॉन्ग मतलब लंबा, कॉमा थिन पतला, कॉमा थ्रेड लाइक धागेनुमा स्ट्रक्चर संरचना बनाता है, जो कि बाद में क्वाइल्ड होकर क्रोमोसोम्स कहलाते हैं। इन क्रोमोसोम्स पर मोतीनुमा इन क्रोमोसोम्स पर मोतीनुमा संरचना दिखाई देती है, जिन्हें क्रोमोमियर्स कहते हैं। यानी कि इन जो क्रोमोसोम्स हैं इनके ऊपर क्या होता है, एक मोतीनुमा संरचनाएं दिखाई देती हैं जिन्हें क्रोमोसोम कहते हैं। ये किस स्टेज में हुआ है, लेप्टोटीन ले से। बी स्टेज में क्या है, ले जा जाइगोटीन। जाइगोटीन में क्या है, इस सब स्टेज में होमोलोगस क्रोमोसोम्स का एक साथ पेयर बनता है, एक जोड़ा बनता है होमोलोगस क्रोमोसोम्स का, जिस क्रिया को साइनेप्सिस इंपॉर्टेंट है। जाइगोटीन में कौन सी क्रिया होती है सर, साइनेप्सिस होती है, जिस क्रिया को साइनेप्सिस कहते हैं। लेना से देखिए होमोलोगस क्रोमोसोम्स के लिए एक सब स्टेज में एक सब स्टेज में एक स्पेशल स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन होता है जिसे साइनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स कहते हैं। यह साइनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स होमोलोगस क्रोमोसोम्स को आपस में जोड़ने का कार्य करता है। That mean जो होमोलोगस क्रोमोसोम्स हैं वो आपस में, अब ये होमोलोगस क्रोमोसोम कहने मतलब समजात गुणसूत्र एक जैसे, और ये कहाँ से मिलते हैं सर, ये हमको मिले थे पेरेंट से। पेरेंट बोले तो मम्मी और पापा से।
मम्मी से क्रोमोसोम्स आए, पापा से क्रोमोसोम्स आए, मम्मी पापा हैं तो सिमिलर, वो अलग बात है कि यहाँ पर सेक्स थोड़ा सा डिफरेंस है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा नहीं बहुत सारा डिफरेंस है। तो यहाँ पर जो हम लोग देख रहे हैं क्रोमोसोम्स की बात करें तो मॉम के अंदर क्रोमोसोम्स छियालीस पाए जाते हैं, आपको पता है। डैड के अंदर क्रोमोसोम्स छियालीस पाए जाते हैं। जब इनमें meiosis division हो जाएगा तो क्रोमोसोम्स हैप्लॉइड हो जाएंगे, that means twenty three twenty three, ठीक है ना। तेईस क्रोमोसोम इधर हो जाते हैं, तेईस क्रोमोसोम अलग हो जाते हैं। तो जो तेईस क्रोमोसोम बनते हैं ये अनपेयरिंग होते हैं, unpaired, that means non homologous chromosome होते हैं। और तेईस पापा के अंदर भी नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम बने होंगे। जब ये नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम डैड से आता है स्पर्म्स के थ्रू और नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम्स मॉम से आता है एग के थ्रू, तो यहाँ पर जो नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम तेईस थे आपस में नहीं मिल रहे थे, यहाँ पर भी तेईस आपस में नहीं मिल रहे हैं, लेकिन जब ये आपस में that means sperm और ओवम आपस में मिलता है तो इनका इनका एक एक जोड़ा यहाँ पर इकट्ठा रहता है। तो जो homologous chromosomes that means non homologous chromosome यहाँ पर थे मम्मी में, नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम डैड में थे, स्पर्म्स और एग के थ्रू आपस में मिले तो जो यहाँ पर क्रोमोसोम्स हैं इनका पेयर बनना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो अब जैसे ही मिलेंगे तो यहाँ पर होमोलोगस क्रोमोसोम्स आपस में मिलने लगेंगे, मतलब एक जैसे गुणसूत्र, यानी कि यहाँ पर जो नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम आए हैं वो अपने जैसा जोड़ा ढूंढने लगते हैं और ढूंढ करके क्या होते हैं उनसे पेयरिंग बना लेते हैं। क्लियर? नहीं समझ में आया? खैर कोई बात नहीं, नहीं समझ में आया, लाइव क्लासेस में आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है सी, पैकिटीन। देखिए पैकिटीन क्या कहता है, पैकिटीन सब स्टेज में मुख्यतः क्रॉसिंग ओवर की क्रिया होती है, जिसमें होमोलोगस क्रोमोसोम्स में नॉन सिस्टर क्रोमेटिड आपस में मिलकर एंडोन्यूक्लियेज एंजाइम की सहायता से काट दिया जाता है या कट करके एक दूसरे के विपरीत क्रोमेटिड पर लाइगेज एंजाइम की सहायता से जोड़ दिए जाते हैं। थ्योरी बेटा समझ लो, इसको लाइव में ही समझा पाएंगे। क्या जोड़ दिए जाते हैं, इस क्रिया को रिकॉम्बिनेशन कहते हैं। नई लाइन से देखिए, इस सब स्टेज में chromosomes bivalent and tetrad form में होते हैं। क्रॉसिंग ओवर के साथ क्रॉसिंग ओवर को सर्वप्रथम मॉर्गन एंड कैसल ने खोजा था। तो एक्चुअल में पहली बात तो आपको ये याद रखनी है कि पैकेटिन स्टेज में क्या होता है, क्रॉसिंग ओवर होता है, पहली बात। दूसरी बात, इसे किसने खोजा था, मॉर्गन एंड कैसल ने खोजा था, ठीक है। क्रॉसिंग ओवर के साथ क्रॉसिंग ओवर के कारण वेरिएशन होता है। जो क्रॉसिंग ओवर है इसके कारण क्या होता है, वेरिएशन होता है। सर क्या होता है क्रॉसिंग ओवर, भैया समझ लो यार, बड़ा थक गए हैं फिलहाल, आप लोगों के लिए नहीं थके। अब जाहिर सी बात है यार, इतना मेहनत कर रहे हैं तो आप लोग भी थोड़ा सपोर्ट कीजिए, लेक्चर को लाइक कीजिए, ठीक है, मित्रों तक शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करवाइए और हमारे फेसबुक पेज पे भी आइए, उसको लाइक कीजिए यार, तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आता है यार, और वीडियोस लाइक होती हैं तो कॉन्फिडेंट बढ़ता है टीचर्स का। सो प्लीज़ देख करके छोड़ा मत करिए, लाइक कर दिया करिए। चलिए हम लोग देखते हैं डिप्लोटीन।
डी चौथी स्टेज डिप्लोटिन। इस सब स्टेज में मुख्यतः डी साइनेप्सिस की क्रिया होती है। आपको मालूम साइनेप्सिस पहले हो चुका था, अब डी साइनेप्सिस होगा। साइनेप्सिस की क्रिया होती है जिसमें होमोलोगस क्रोमोसोम्स के पेयर अलग होते हैं तथा इसके साथ साथ साइनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स भी नष्ट होने लगता है तथा इस सब स्टेज में कियाज्मेटा बनने लगते हैं। इस सब स्टेज में क्या बनने लगता है? कियाज्मेटा बनने लगता है, जो कि रिकॉम्बिनेशन के द्वारा सेपरेट कर दिया जाता है, या सॉरी जो कि रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल के द्वारा अटैच रहता है। यहाँ पर सेंटेंस छूटा हुआ है तो यहाँ पर होगा रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल्स, यानी कि रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल का मतलब मतलब दो टिप आपस में जुड़े होंगे, ठीक है, दो टिप आपस में जुड़ी हों। जैसे कि एक दूसरे की फिंगर आप जब टच करते हैं, अपनी दोनों हाथ की जब फिंगर टच करेंगे टिप पर, तो वहां पर जो टिप पर जो अटैचमेंट हो रहा है इसको हम लोग बोलते हैं रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल। चलिए अगला क्या है, डायकाइनेसिस लास्ट है। देखिए इसमें क्या है, इस सब स्टेज में nuclear membrane comma nucleolus disappear होने लगते हैं तथा इसके साथ साथ सेंट्रियोल अपोजिट डायरेक्शन में अपने अपने सेंटर पोल पर जाने लगते हैं। तो ये अभी प्रोफेज फर्स्ट कंप्लीट हुआ है। अब बाकी जितनी स्टेजेस हैं वो छोटी छोटी हैं। प्रोफेज फर्स्ट इंपॉर्टेंट है, आप एग्जाम में आए तो इसको थोड़ा सा अच्छे से लिखिएगा, ठीक है, जिससे कि एग्जामिनर के ऊपर थोड़ा सा इफेक्टिव इफेक्टिवनेस आएगा और वो समझेगा कि हाँ आपने अच्छा सा पढ़ा है। चलिए मेटाफेज फर्स्ट, मेटाफेज फर्स्ट में क्या है, इस स्टेज में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डीजनरेट हो जाती है तथा स्पिंडल फाइबर्स बनने लगते हैं और क्रोमोसोम्स इक्वेटोरियल प्लेट में अरेंज हो जाते हैं, जहां पर एक क्रोमोसोम्स एक ही स्पिंडल फाइबर से जुड़ता है, अर्थात तेईस क्रोमोसोम्स एक सेंट्रियोल या तेईस क्रोमोसोम्स एक सेंट्रल एंड तथा तेईस क्रोमोसोम दूसरे सेंट्रियोल के स्पिंडल फाइबर से अटैच हो जाता है, ठीक है। चलिए फिर उसके बाद में थर्ड है एनाफेज फर्स्ट। एनाफेज फर्स्ट में क्या हो रहा है, इस स्टेज में क्रोमोसोम सेंट्रियोल के द्वारा अपने अपने पोल पर एस्ट्रल रेज के द्वारा चले जाते हैं। इस स्टेज में सेंट्रियोल तथा स्पिंडल फाइबर डीजनरेट होने लगते हैं एनाफेज में। और टीलोफेज में क्या हो जाता है, सबसे फिर रिपेयर हो जाएगा। इस तो यहाँ पर क्या लिखा, इस स्टेज में सेंट्रियोल तथा एस्ट्रल रेज डीजनरेट हो जाते हैं, ठीक है। Chromosomes comma chromatin chromosomes comma chromatin का फॉर्मेशन कराने लगता है, क्रोमोसोम्स क्रोमेटिन का फॉर्मेशन कराने लगता है और न्यूक्लियस एंड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बन जाती है, जिसके कारण दो पुत्री कोशिकाएं सॉरी जिसके कारण दो पुत्री केंद्रक, ठीक है ना, डॉटर न्यूक्लियस का फॉर्मेशन हो जाता है। तो यहाँ पर कुछ डिस्क्रिप्शन विद डायग्राम यहाँ पर दिया गया है। अब मैं इसको यहाँ पर क्रॉप कर रहा हूँ, आप इसको देख लीजिए, ये स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसका इसका भी ले लीजिए। तो ये हमारा मियोसिस फर्स्ट का है। चलिए इस तरीके से हमारा कंप्लीट हुआ meiosis और meiosis फर्स्ट कंप्लीट होगा। अच्छा, meiosis सेकंड में क्या है, तो meiosis सेकंड में बेटा बिल्कुल यही सारा स्ट्रक्चर, आप बिल्कुल meiosis जो सेकंड है वो माइटोसिस की तरह ही है, ठीक है। तो वहां पर जो भी थ्योरी वेरी लिखनी है वहां पर आप लिख सकते हैं बिल्कुल उसी तरीके से, मतलब कुछ पॉइंट छोड़ दीजिएगा, ठीक है, बाकी सब सिमिलर है। और यहाँ पर क्या हो रहा है कि यहाँ पर हाफ हाफ क्रोमोसोम्स होंगे, आधे आधे गुणसूत्र होंगे। वहाँ पर क्या होगा, जो गुणसूत्र अलग होंगे, ठीक है, वो एक जैसे ही होंगे, सिमिलर होंगे। मतलब तेईस तेईस क्रोमोसोम्स की ये दो सेल बन गई हैं भाई, यहाँ पर समझिए, ये एक डॉटर सेल बनी, ये एक डॉटर सेल बनी। अब जब meiosis सेकेंड होगा तो मान लो ये बनी है, मान लो ये बन गई, ठीक है, मैंने ये, ये इसको हटा दिया, ठीक, क्रॉप कर दिया, ये दो सेल यहाँ पर बनी है, किससे, जो एक सेल पहले बन चुकी थी, इनसे दो सेल बनी है, इसे हम लोग बोलते थे पेरेंटल सेल, और ये हमारे पास बन गई डॉटर सेल, और इनके बीच में हुआ क्या, meiosis, याद रखिएगा। और meiosis कौन सा, फर्स्ट। अब जब सेकंड होगा, जब सेकंड होगा तो इन्हीं के बीच में, इन्हीं के बीच में क्या होगा, जैसे कि यहाँ पर और यहाँ पर, इसके अंदर क्रोमोसोम कितना गया था तेईस, इसके अंदर क्रोमोसोम तेईस। अब ये तेईस तेईस क्रोमोसोम से जब डिवीजन होगा तो इनके इनसे आधा नहीं होगा, बल्कि तेईस का तेईस ही रहेगा, यहाँ पर भी तेईस रहेगा, यहाँ पर भी इन सेल में तेईस रहेगा। तो तेईस सेल का ये, तेईस सेल का ये, तेईस ये, तेईस ये, तो कितनी सेल बन गई, एक दो तीन चार, फोर सेल्स बन चुकी हैं, ठीक है। लेकिन ये जो सेल्स बनी, ये जो सेल बनी है तेईस तेईस की, ये बिल्कुल सिमिलर है किसके, अपने पेरेंटल सेल की, अपने पेरेंटल सेल की सिमिलर हैं, इसीलिए इसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, meiosis सेकेंड। और इसीलिए meiosis सेकेंड को हम लोग समसूत्र विभाजन भी कह सकते हैं, माइटोसिस डिवीजन भी कह सकते हैं, ठीक है। चलिए, इस तरीके से हमारा ये साइटोकाइनेसिस और कैरियोकाइनेसिस फिनिश हुआ, that means cell division finish हुआ। आशा करते हैं आपको काफ़ी अच्छा समझ में आया होगा, और मुझे पता है कि नहीं आया है, फिर भी आपको जो थ्योरी यहाँ पर मिली है इसको दोबारा से आप पढ़ लीजिएगा, एक बार रिपीट लेक्चर कर लीजिएगा तो आपको।